गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं RP Diwach TEJAS Edu hub पे आपका स्वागत है। आज 26 अक्टूबर 2023 के Rajasthan daily current affairs के महत्वपूर्ण प्रश्नों पर हम विस्तार से चर्चा करेंगे। अगर आप असिस्टेंट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हैं तो कम से कम आपको छः महीनों के Current gk के हर प्रश्न को याद करना होगा और छः महीने से पहले के जीके में आप महत्वपूर्ण प्रश्नों को याद कर सकते हैं। हम जल्दी आपके लिए राजस्थान का खेल परिदृश्य और त्रैमासिक रिवीजन जुलाई अगस्त सितंबर महीने का रिवीजन लेके आने वाले हैं। शुरुआत करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। सुरक्षित स्कूल सुरक्षित राजस्थान अभियान के तहत गुड टच बैड टच के बारे में जागरूकता का दूसरा चरण कब आयोजित किया जाएगा? 26 अगस्त, 28 अक्टूबर, 4 नवंबर, 26 अक्टूबर। इसका पहला चरण 26 अगस्त को हुआ था, प्रथम चरण। इसमें अट्ठावन लाख अभ्यर्थियों को ये प्रशिक्षण दिया गया था, गुड टच और बैड टच का अट्ठावन लाख, और पैंसठ हजार एक सौ बाईस स्कूलों में यह आयोजित किया गया था। इसका सेकंड चरण 28 अक्टूबर को शनिवार को होने वाला है, तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी। उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में राजस्थानी गौर कथा चित्र के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित पहली राजस्थानी फिल्मकार कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सुरुचि शर्मा, मोहिनी शर्मा, जाह्नवी, मनविका चौहान। भारतीय राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू द्वारा ये सम्मान दिया गया था मीणावाटी गीतू पर। डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाई थी इन्होंने, डॉक्यूमेंट्री फिल्म। इसके लिए उन्हें पुरस्कार मिला Suruchi Sharma, option number A. Rajasthan का सबसे ऊंचा मतदाता बूथ कहाँ बनाया गया है और ये पहली बार बनाया गया है? माउंट आबू, कुंभलगढ़, चित्तौड़गढ़ किला, आमेर। आपको बता दूं इस मतदाता बूथ की ऊंचाई 1500 मीटर है और ये माउंट आबू में बनाया गया है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही। राजस्थान के सबसे ऊंचे 121 फुट रावण के पुतले का दहन कहाँ किया गया? कोटा, विद्याधर नगर, बीकानेर, जोधपुर। वैसे दोस्तों कोटा का दशहरा मेला बहुत विश्व में प्रसिद्ध है, लेकिन सबसे ऊंचे जो रावण का दहन किया गया है वो विद्याधर नगर जयपुर में किया गया है। इसका उत्तर होगा ऑप्शन नंबर बी।
इसका दहन करने के लिए ज्योत अयोध्या से लाई गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में भीलवाड़ा के जिला निर्वाचन अधिकारी ने बुजुर्गों और दिव्यांग मतदाताओं की भागीदारी बढ़ाने व मतदान प्रक्रिया के पर्यवेक्षक को सुगम व सरल बनाने के उद्देश्य से कौन सा मोबाइल ऐप लॉन्च किया? Vote Bhilwara, vote Bhilwara vote, Saksham Bhilwara, Sahaj Bhilwara. Sahaj Bhilwara option number D बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बेटियों को राष्ट्र सेवा में प्रेरित करने हेतु सीआरपीएफ की पिछहत्तर महिला बाइक सवार दल का क्या नाम है? ये बाइक सवार दल श्रीनगर से शुरू हुआ था और राजस्थान में पहुंचा। राजस्थान में राजस्थान के राज्यपाल कलराज मिश्र ने हरी झंडी दिखाकर इसको रवाना किया। इस बाइक सवार दल का उद्देश्य है बेटियों को राष्ट्र सेवा में प्रेरित करना और उन्हें सशक्त बनाना। इसका नाम है Yashasvini, option number A. Rajasthan में जगह जगह इस बाइक सवार दल का स्वागत किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान निवासी अवनी लेखरा ने चीन के हांगझाऊ में आयोजित एशियाई पैरा गेम्स 2023 में स्वर्ण पदक जीता। अवनी लेखरा का संबंध किस खेल से है? दोस्तों, चीन के हांगझाऊ में एशियाई पैरा गेम्स वर्तमान में चल रहे हैं। अवनी लेखरा राजस्थान जयपुर की निवासी है। इन्होंने टोक्यो पैरा ओलंपिक में भी स्वर्ण पदक जीता था और एशियाई पैरा गेम्स में भी गोल्ड मेडल जीत लिया है। राजस्थान वासियों के लिए बहुत ही गर्व की बात है। आपको बता दूं, अवनी लेखरा ने दो सौ उनचास पॉइंट छः अंक के साथ ये गोल्ड मेडल जीता है। ये अंक भी आप याद रखिए। अवनी लेखरा का ये एशियाई पैरा खेलों में पहला पदक है, पहला पदक। क्वेश्चन पूछा जा सकता है ये भी। 10 मीटर एयर राइफल, 50 मीटर एयर rifle, 100 metre air rifle, उपयुक्त सभी। वैसे अवनी लेखरा का संबंध निशानेबाजी से है, लेकिन उसमें अगर और श्रेणियों में विभक्त किया जाए तो 10 मीटर एयर राइफल में जीता है। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इन सभी क्वेश्चनों को आप बहुत ही इंपॉर्टेंट लगा लीजिए। राजस्थान निवासी अवनी लेखरा ने चीन के हांगझाऊ में आयोजित एशियाई पैरा गेम्स 2023 में 10 मीटर एयर राइफल में स्वर्ण पदक जीता। अवनी लेखरा ने गोल्ड किस श्रेणी में जीता?
दोस्तों, आपको बता दूं, दिव्यांगों की श्रेणियां होती हैं, उस श्रेणी के अनुसार ही गेम होता है। तो उन्होंने कौन सी श्रेणी में ये गोल्ड मेडल जीता है? आपको बता दूं, जब टोक्यो पैरा ओलंपिक हुआ था उसके बाद में जो एग्ज़ाम्स हुई थी उसमें श्रेणियों के नाम पर क्वेश्चन पूछे गए थे। तो आप भी स्पेशल श्रेणियां ज़रूर याद रखें। एस एच वन श्रेणी, एस एच टू श्रेणी, बी एस वन श्रेणी, कोई नहीं। इसका उत्तर होगा एस एच वन श्रेणी। उत्तर नंबर ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का तीसरा सबसे बड़ा एक्सपो स्टॉर्मिंग इंडिया के तीसरे संस्करण का आयोजन कहाँ हुआ है? Rajsamand, Udaipur, Bhilwara, Jaipur. Rajsamand, option number A बिल्कुल सही। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय संस्थान भारत रत्न पब्लिशिंग हाउस की तरफ से life time best civilian of India award 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? महेंद्र राठौड़, दिव्या सेन, सोमनाथ, जितेंद्र सोनी। इसका उत्तर होगा Mahendra Rathore, option number A. दोस्तों, थोड़ी देर असिस्टेंट प्रोफेसर के थर्ड पेपर पर चर्चा कर लेते हैं। अगर पेपर आरपीएससी के पिछले पेपरों का विश्लेषण किया जाए तो जो राजस्थान का इतिहास है, राजस्थान का भूगोल है, उसके क्वेश्चंस का लेवल मीडियम लेवल कहा जा सकता है या लो लेवल कहा जा सकता है। लेकिन जो राजस्थान की पॉलिटी है उसके क्वेश्चन जिस प्रोफेसर से मंगवाए जाते हैं उस प्रोफेसर का लेवल बहुत ही हाई लेवल का है। तो राजस्थान पॉलिटी को स्पेशल तरीके से तैयार कीजिए, हर क्वेश्चन को हाई लेवल के तक पहुंचिए, क्योंकि अगर आप पीटीआई जैसा पेपर देखेंगे तो उसमें भी पॉलिटी ने सभी के छक्के छुड़वा दिए थे। तो, तो हमें ज़रूर इस ट्रेंड को फॉलो करना चाहिए। और जो राजस्थान की अर्थव्यवस्था है उसमें आप करंट पढ़ सकते हैं, साथ ही आप राजस्थान की आर्थिक समीक्षा का भी बहुत ही सटीक तरीके से उसे पढ़िए और उसके फैक्ट याद कीजिए। आज आपके लिए दो क्वेश्चन है जो ईओ परीक्षा में पूछा गया था। करंट के दो क्वेश्चन है, आपको उनके आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। आज का फर्स्ट क्वेश्चन ध्यान से सुनिए। राजस्थान अपने नागरिकों के लिए दृष्टि का अधिकार सुनिश्चित करने के उद्देश्य से अंधापन नियंत्रण के लिए नीति लागू करने वाला भारत का कौन सा राज्य बन गया है? ऑप्शन है पहला, दूसरा, नौवां, तीसरा।
दूसरा क्वेश्चन, राजस्थान राज्य सरकार ने हाल ही में डब्ल्यू ई एस सी ई योजना की घोषणा की है। इस परियोजना को आठ साल की अवधि के लिए कौन वित्त पोषित करेगा? ऑप्शन है ब्रिटिश सरकार, स्पेनिश सरकार, फ्रांसीसी सरकार, जर्मन सरकार। अगर आपको ये क्लास अच्छी लगे तो एक प्यारा सा कमेंट जरूर करें।